भाजपा नेताओं और जिले के जिमेदार अधिकारियों ने ग्वालियर शहर को स्मार्ट सिटी नहीं बधाल सिटी बना दिया है यारोप है कॉंग्रिस का दरसल ग्वालियर में बीते दिनों अतिवर्शा के चलते निगम और जिलाप्रशासन के दावों की पोल उस वक्त खुल गई जब एक बुजर्ग व्यक्ति की नाले में बहने से मौत हो गई बीते दिनों ग्वालियर में हुई अतिवर्शा के बाद नदी नाले उफान पर थे इस दोरान सीता राम पाल नाम के एक बुजर्ग व्यक्ति की नाले में बहने से हुई मोत ने शहर में ग्रेनेज सिस्टम और नगर निगम जिला प्रशासन के अधिकारियों के दावों की पोल खोल कर रखती है गौर तलब है कि जिस नाले में बहने से बुजर्ग व्यक्ति की मौत होई थी उस नाले का निर्मान बीते 6 साल से चल रहा है लेकिन निर्मान अब तक पूरा नहीं हुआ मही शहर के अधिकार्श सड़के जरजर हो चुकी है जिसके कारण आए दिन हाथ से हो रहे हैं लेकिन किसी को जनता जनारदन की फिक्र नहीं है इसी मुद्य को लेकर कॉंग्रेस नधरना दिया और लापरवा अधिकारियों के खिलाफ सक्त कारिवाही करने की मांग की मुईते गाडन के पास नाले में भेकर लुजुर सीताराम साउल जी की दुखत मृत्यू हो गई वो अधूरा नाला लगबग 6 वर्स से खड़ा था उस अधूरे नाले के बदोलत उनकी मृत्यू हो अगर वो नाला समर के निर्मान कर कर दिया जाता तो सिताराम जी की जान भी जान उस विलंब का दोशी कों लापरवाई का दोशी कों उसमें किल गोवस गिर चुके हैं किल बार और भी लोग गिर चुके जिनकी जान आफ़त में आई इसका दोशी कों आई आप देख रहे हैं डखल न्यूज झाल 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 क्टाब स्षब्स